अस्सलाम वालेकुम। तो आज का जो वीडियो है यहाँ पे हम भाई SETUp visit कर रहे हैं प्योर बैंगलोर लाइन के Kabootar, South Indian low flyer tumbler कबूतरों का SETUp visit है। तो यहाँ पे आप जो भी पेयर्स देख रहे हैं ये सारे पेयर्स परफॉर्मर पेयर्स हैं और इन्हीं सारे पेयर्स के भाई बच्चे Competition में उड़ाए जाते हैं भाई के पास। मिनिमम इनका फ्लाइंग टाइम एट आवर्स है मिनिमम भाई, ठीक है। तो अगर कोई भाई जिसको डाउट है वो South Indian low flyer tumblers के बारे में सारी रिसर्च ऑनलाइन इंटरनेट पे कर सकते हैं, आपको इनके सारे डिटेल सारे रिकॉर्ड्स जो हैं पता चल जाएंगे। तो यहाँ जैसा देख रहे हैं आप, बहुत खूबसूरत भाई के पास जो है Setup बना हुआ है यहाँ पे, और जो भी इनके पास Kabootar हैं प्योरिटी में ये ब्लड लाइंस के ऊपर भाई ये Kabootar चलते हैं यहाँ पे, ठीक है। जैसे हमारे पास देसी Highflyers में जैसे होता है कि भाई हमने किसी को छापदार बोल दिया या किसी को कुछ बोल दिया, तो भाई इसमें वैसा सिनेरियो नहीं होता। इनके पास भी नेम जो होते हैं वो कलर के ऊपर बेस्ड होते हैं भाई, ठीक है। लेकिन इनमें कोई ऐसी लॉजिक नहीं होती कि भाई इस कलर के Kabootar ज़्यादा उड़ते हैं। तो ये जैसा देख रहे हैं आप, ये, ये आंध्रा साइड के Kabootar है, मद्रासी Kabootar या आंध्रा वाले जो Kabootar बोला जाते हैं, ये वो वाले Kabootar हैं। भाई के पास इनके दो पेयर्स रखे हुए हैं। यहाँ ये जो फिर देख रहे हैं आप, ये फिर से again South Indian low flyer tumblers ही हैं। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे मुख्तलिफ कलर्स में भाई ये Kabootar देखने के लिए मिलेंगे और आपको एक क्लियर आइडिया भी हो जाएगा कि भाई सिर्फ डार्क ब्राउन, ब्लैक या ग्रे कलर में ही ये Kabootar नहीं होते, बल्कि काफ़ी सारे भाई स्टाइल्स में होते हैं। ये देखिए आप दोबाज यहाँ पे Kabootar, ठीक है। तो इसमें कलर, आँख और बाकी सारी चीज़ों की भाई कोई भी तरीके से वैल्यू नहीं होती। वैल्यू होती है इनकी ब्लड लाइन की और इनके पेडिग्री की। तो आपकी जो पेडिग्री होती है Kabootar की वो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है जब आप South Indian low flyer tumblers या कोई भी स्टैंडर्ड breed का शौक़ कर रहे हैं। ये देखिए भाई Kabootar, ये जोड़ा देखिए भाई, ठीक है, बहुत खूबसूरत। साथ ही साथ आपको इसमें ऐसा नहीं होता कि भाई दोबाज़ के साथ दोबाज़ ही लगाना है या दोबाज़ के साथ हरा लगाना है या दोबाज़ के साथ काला लगाना है या लाल के साथ वाइट लगाना है। ये भाई अपनी अपनी मर्ज़ी है, अपनी अपनी अंडरस्टैंडिंग है इनकी पेडिग्री से, ठीक है। तो इनकी पेडिग्री होती है जो सब में ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है। पेडिग्री जिन लोगों को पता नहीं है, इनका भाई एक चार्ट बनता है या इनका रिकॉर्ड होता है। रिकॉर्ड से मतलब इनके माँ बाप, उनके माँ बाप, फिर उनके माँ बाप, तो ऐसे करते करते आपको पता चलेगा कि भाई इनकी जितनी नस्ल है वो पूरी नस्ल और किस माँ बाप के किस बच्चे ने जो है कितना टाइम दिया है, कितना रिकॉर्ड बनाया है, उड़ान किसने कितनी दी है, उस हिसाब से भाई इनका शौक़ आगे बढ़ता है। तो ये जैसे देख रहे हैं आप यहाँ पे आपके पास ये भी बहुत खूबसूरत यहाँ एक पेड़ आया हुआ है, जैसा आप देख सकते हैं, शायद उसको भूरी बोला जाता है, उतना क्लियर मुझे आइडिया नहीं है इनके नाम का अभी, ठीक है। तो बस इनमें कलर्स आते हैं, कलर वेरिएंट्स हैं, इनमें कलर से उड़ान का कोई लेना देना नहीं है। कलर जो है बस इनकी पहचान के लिए और ख़ूबसूरती के लिए भाई लोग इनमें डिफरेंट डिफरेंट बनाते हैं। और ये स्टैंडर्ड ब्रीड्स रहने की वजह से आपको दोबाज से काले बच्चे निकल जाएंगे। इस तरीके का जो आप पेड़ Setup देख रहे हैं, इससे भाई हरे बच्चे भी निकल सकते हैं, दोबाज भी निकल सकते हैं, तो डिपेंड करता है। और ये देखिए आप जो यहाँ पे हमारे पास चुड़ा इनको बोला जाता है, ठीक है, या पाकिस्तान साइड पे इनको गलवे बोला जाता है, यहाँ पे उसमें भी आपको South Indian low flyer tumbler Kabootar देखने के लिए मिल रहे हैं। ये भाई ख़तन जिसको बोलते हैं वो भी एक था यहाँ पे। ये भी जैसा आप पेड़ देख रहे हैं, ज़ाक़ इसको बोलते हैं या तामड़े इनको बोलते हैं डार्क में। बहुत सारे भाई नाम हैं इनके, लेकिन नस्ल भाई ये सिर्फ एक ही है, South Indian low flyer tumbler जिसको बोला जाता है, ये वही कबूतर है। हवा में जब ये कबूतर उड़ेंगे तो ये कंपलसरी फॉर श्योर गारंटी के साथ हवा में गोल गोल अपनी कलाबाजियाँ करेंगे और उसी के साथ साथ वर्टिकल उड़ान एग्जैक्टली 90 डिग्रीज़ की भाई ये जो उड़ान सिस्टम होता है उस तरीके से थोड़ा आसमान में चढ़ते हैं, फिर पलटी मारते हैं। इनकी पलटी 90 डिग्रीज़ अपवर्ड्स होती है। ये भाई एक और पेड़ आ गया, आपको काली आंख में आपको देखने के लिए मिल गए यहाँ पे, ठीक है, वाइट में। और ये जैसे देख सकते हैं आप इनके, इनका बॉडी स्ट्रक्चर और बाकी सारी चीज़ ही इनका मेन डिफाइनिंग एलिमेंट होती है कि भाई ये उस नस्ल से बिलोंग करते हैं। ये एक भाई शायद ये लास्ट वाला पेड़ है यहाँ पे जो आप देख रहे हैं आपके सामने, वाइट में काली आंखों में भाई ये कबूतर आए हुए हैं। काफ़ी सारे लोग ऐसे समझते हैं कि भाई ये जो टुकड़ी वाले कबूतर है ये वैसे नहीं है, ये लो फ्लायर tumbler कबूतर है, काफ़ी टम्बल करते हैं। और ये लास्ट में एक और मद्रासी कबूतरों का पेड़ यहाँ पे आपके सामने।